सुप्रभात डियर स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Letsdiscuss में। डियर स्टूडेंट, अभी हम डिस्कस करने जा रहे हैं Class 10th का विषय हमारा हिंदी होगा, जो कि Worksheet नंबर 50 है और 17 ऑफ दिसंबर 2021 के लिए है। तो प्यारे स्टूडेंट, पिछली बार हमने निराला जी और उनकी कविता उत्साह का अध्ययन किया था, ठीक है। और आप जानते हैं कि इस कविता को उन्होंने भारत के युवा वर्ग को बादलों के माध्यम से जगाने की कोशिश की। यानी ये कविता, कविता एक तरीके का इमेजिनेशन होता है, कल्पना होता है और हमारी कल्पनाशीलता को बढ़ाता है, हमारी सोच को बढ़ाता है और इसमें युवा वर्ग की जो सोच है उसको बढ़ाया जा रहा है, ठीक है। यानी युवा की अपनी जिम्मेदारी के बारे में बताया जाता है और वो भी बादलों से कोशिश की जाती है, ठीक है। आज हम उनकी उसी कविता का अगले अंश को पढ़ेंगे, ठीक है। कैसे देखिए, कुछ शब्दार्थ है। विकल्प, बेचैन, उन्मन, उदास, निधा, गर्मी, शकल, संपूर्ण, अनंत, सीमाहीन, तर्क, गर्म, ठीक है। अब देखिए इसमें जो है ना डियर स्टूडेंट, ये जो कविता है, ठीक है, विकल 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 उन्मन थे उन्मन, विश्व के निदान के सकल जन, आए अज्ञात दिशा से अनंत के घन, तप्त धरा जल से फिर शीतल कर दो बादल गरजो। यानी ये बताया जा रहा है डियर स्टूडेंट, आकाश में उमड़ते घूमते बादलों को देखकर, ठीक है, यानी बादलों को देखकर लगता है कि बेचैन से हैं, ठीक है। तभी उन्हें याद आता है कि समस्त धरती ही, ही भीषण गर्मी से व्याकुल है। यानी जो बादल है उसको देखकर याद आता है जो ग-, गर्मी जो है ना धरती पे सबसे ज़्यादा है, ठीक है, व्याकुल और परेशान है। इसलिए आकाश की अनजान दिशा से आकर काले काले बादल पूरी तपती हुई धरती को शीतल कर देता है। और काले से काले बादल जिसमें बारिश होती है, जो बादल बारिश वर्षा करती है, वो एकदम धरती को क्या करती है, शांत कर देती है, ठीक है। कभी आग्रह करते हैं कि बादल खूब गरजो और बरसो और सारी धरती को तृप्त कर दो। यानी सभी धरती को जो है ना, भारत की में जो भी धरती है उस सबको इस अपने बादलों से जो तप्त रही है, जो गर्म है, जो जल रही है, उसको शांत कर दो। उसी तरह युवाओं के अंदर जो युवाएं हैं उन्हें आगे की ओर बढ़ाओ, उनसे सोच बढ़ो। ये कभी कहना चाहते हो अपनी सोच को बढ़ाए, ठीक है। जब किसी प्राकृतिक वस्तु का वर्णन इस तरह से किया जाता है तो वे जैसे वह मानव हो तो वहां पर मानवीकरण अलंकार होता है। चलिए तो चलिए अब उपयुक्त के आधार पर कुछ प्रश्नों का उत्तर देखते हैं, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर हमारा फर्स्ट है, बादल किस तरह के प्रतीक हो रहे हैं? बा, बादल बेचैन और उदास प्रतीत हो रहे हैं, ठीक है। कभी बादलों के माध्यम से किससे आह्वान कर रहा है? तो कभी बादलों के माध्यम से समाज तथा युवा वर्ग को आह्वान कर रहा है, ठीक है। समस्त धरती किससे परेशान है? तो समस्त धरती गर्मी की तपन से परेशान है, अर्थात जो हमारा समाज है वह शोषण, असमानता जैसी समस्याओं से क्या है, परेशान है, राइट। अब हम देखते हैं नेक्स्ट, बादलों के माध्यम से कभी क्या संदेश देना चाहते हैं? तो बादलों के माध्यम से कभी समाज तथा युवा वर्ग को जगाना चाहता है, ठीक है, ताकि वो अपनी कर्तव्य को पहचाने, ठीक है। तो आई होप डियर स्टूडेंट आपको ये समझ में आया है, ठीक है। लगता है अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल थी इसे ज़रूर लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर कर दे, ठीक है। एक गतिविधि है वर्षा ऋतु पर एक कविता आप थोड़ा सा लिखिए, चार पांच लाइन, ठीक है, और फिर उसे भेजिए, ठीक है, खुद से लिखिए।